Hello everyone, this is Satpal and you are watching option sailor. और आज के इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करूंगा iron fly को एडजस्ट करने के दो सिंपल और इजी टू अंडरस्टैंड एडजस्टमेंट्स। देखिए, वैसे तो मैं iron fly पे काफी एडजस्टमेंट्स वीडियो डाल चुका हूं, वो आपने देखे भी होंगे, लेकिन आज के इस वीडियो में मैं आपके साथ दो सबसे सिंपल एडजस्टमेंट शेयर करने वाला हूं। अगर आप बिगनर हो, आपको एडजस्टमेंट्स की बहुत ज्यादा जानकारी नहीं है, तो आप ये एडजस्टमेंट कर सकते हो। देखिए, iron fly में मार्केट अगर एक रेंज में रहता है तो आपको प्रॉफिट होगा, लेकिन अगर उस रेंज के बाहर मार्केट जाता है ऊपर या नीचे किसी भी तरफ, तो आपको लॉस होगा। तो जो दो एडजस्टमेंट मैं आपको बता रहा हूं, ये करके मार्केट जहां पे आपके iron fly को चैलेंज करता है उस तरफ जो आपको लॉस होने वाला होता है उसको आप हटा सकते हो, उसको मिटिगेट कर सकते हो। तो ये एडजस्टमेंट्स क्या है ये अब मैं आपको बताऊंगा। मैं बिना टाइम वेस्ट के सीधा आपको स्क्रीन पर लेकर चलता हूं और वहां पे दिखाता हूं कि ये एडजस्टमेंट्स क्या हैं। तो देखिए, ये मैं आपको स्क्रीन पर ले आया हूं और अभी अक्टूबर सीरीज चल रही है, तो यहाँ पे मैं आपको एक iron fly को ट्रेड करके दिखाता हूँ और फिर मैं आपको बताऊंगा ये दोनों एडजस्टमेंट आप इसमें किस तरह से कर सकते हो। तो देखिए, मार्केट ट्रेड कर रहा है सेवनटीन थ्री हंड्रेड पे, that mean seventeen three hundred है, ये एट the money का लेवल है। तो यहाँ पे अगर आप एक iron fly को ट्रेड करते हो, मान लीजिए एट the money के iron fly को आप ट्रेड करते हो, तो आप क्या करोगे, सेवनटीन थ्री हंड्रेड का आप एक कॉल ऑप्शन सेल करते हो और सेवनटीन थ्री हंड्रेड का ये आप एक पुट ऑप्शन सेल करते हो। और नीचे की तरफ अब आप हैज बाई करोगे, आप थ्री हंड्रेड पॉइंट नीचे आके और सेवनटीन थाउजेंड का एक पुट ऑप्शन बाई करते हो और उसी तरह से सेवनटीन थ्री हंड्रेड से आप थ्री हंड्रेड पॉइंट ऊपर आते हो और सेवनटीन सिक्स हंड्रेड का एक कॉल ऑप्शन बाई करते हो ऊपर की तरफ का हैज। तो ये होगी एक iron fly और ये आपका पे ऑफ चार्ट बनता है। अगर मार्केट इस रेंज में रहता है तो आपको प्रॉफिट होगा, ये जो कोन आपको दिखाई दे रहा है ये आपकी प्रॉफिटेबल रेंज है। और अगर मार्केट इस रेंज के बाहर जाता है ऊपर या नीचे किसी भी तरफ, तो आपको लॉस होगा और आपका मैक्सिमम लॉस यहाँ पे कितना है, थर्टी टू हंड्रेड रुपीज का। आपको यहाँ पे थर्टी टू हंड्रेड रुपीज का मैक्सिमम लॉस हो सकता है और आपका यहाँ पे मैक्सिमम प्रॉफिट कितना है, eleven thousand seven hundred rupees का। तो मैक्सिमम प्रॉफिट आपको यहाँ पे जो होता है वो काफी डिसेंट होता है। और अगर मैं रिस्क रिवॉर्ड रेशियो की बात करूं तो आपका रिस्क रिवॉर्ड रेशियो है one is to three point six. यहाँ पे आप देखिए, आपकी जो मार्जिन रिक्वायरमेंट है ये फिफ्टी फाइव थाउजेंड रुपीज है। उस पर अगर मैं आपके मैक्सिमम प्रॉफिट की बात करूं तो ये हो जाता है almost twenty one percent return on investment. लेकिन आपको एक चीज का ध्यान देना है कि iron fly में जो आपका मैक्सिमम प्रॉफिट है इसके होने के चांसेस कितने हैं, प्रोबेबिलिटी ऑफ प्रॉफिट कितनी है कि आपको मैक्सिमम प्रॉफिट होगा। इसकी प्रोबेबिलिटी बहुत कम होती है, तो आपको ये देख के बहुत ज़्यादा खुश नहीं होना है कि मुझे इस ट्रेड में मैक्सिमम इलेवन थाउजेंड रुपीज़ का प्रॉफिट हो सकता है। जी, आपको बिल्कुल हो तो सकता है, लेकिन इसके होने के चांसेस कितने हैं उन पर आप एक बार ध्यान दीजिए। अगर मार्केट बिल्कुल इस पिन पॉइंट पे आके यहीं पे एक्सपायर होता है तभी आपको प्रॉफिट होगा। देखिए, आपने सेवनटीन थ्री हंड्रेड का कॉल ऑप्शन सेल किया है, सेवनटीन थ्री हंड्रेड का आपने पुट ऑप्शन सेल किया है। अगर मार्केट सेवनटीन थ्री हंड्रेड पे आके ही एक्सपायर होता है तब आपको ये प्रॉफिट होगा जो मैक्सिमम प्रॉफिट आपको दिख रहा है। अगर मार्केट ऊपर या नीचे जाके कहीं पे एक्सपायर होता है तो आपका प्रॉफिट इतना नहीं होगा, इससे कम होगा। तो iron fly में मैक्सिमम प्रॉफिट होने के चांसेस काफी कम होते हैं। जो मैक्सिमम प्रॉफिट आपको दिखाई देता है वो आपको होगा, इसकी प्रोबेबिलिटी काफी कम होती है।
क्योंकि वो एक पॉइंट पे होगा। अगर मार्केट उस पॉइंट पे ही जाके एक्सपायर होता है तब वो आपको प्रॉफिट होगा। तो मैक्सिमम प्रॉफिट होने के चांसेस हैं वो काफी कम होते हैं, लेकिन बावजूद उसके भी iron fly एक अच्छी स्ट्रेटजी है, क्योंकि यहाँ पे आपका जो रिस्क रिवॉर्ड है वो काफी अच्छा होता है। इलेवन थाउजेंड का प्रॉफिट ना हो तो भी आपको डिसेंट प्रॉफिट हो सकता है मार्केट अगर इस रेंज में एक्सपायर होता है तो। और आपका जो रिस्क है वो डिफाइंड होता है थर्टी टू हंड्रेड रुपीज का आपका मैक्सिमम लॉस है यहाँ पे। तो चलिए अब मैं आपको दो एडजस्टमेंट बताता हूँ कि iron fly में आप एडजस्टमेंट किस तरह से कर सकते हो। अगर मार्केट आपकी प्रॉफिटेबल रेंज के बाहर जाता है तो आप किस तरह के एडजस्टमेंट कर सकते हो। देखिए मार्केट अगर इस रेंज में रहेगा तब तो आपको प्रॉफिट ही होगा, लेकिन मान लीजिए यहां से ऊपर जाता है मार्केट, आपके ब्रेक इवन आप देखिए नीचे की तरफ आपका ब्रेक इवन है सेवनटीन थाउजेंड सिक्सटी फाइव और ऊपर की तरफ आपका ब्रेक इवन है seventeen thousand five hundred thirty five. तो अगर मार्केट इस रेंज में रहता है तब तो आपको प्रॉफिट होगा, लेकिन मान लीजिए मार्केट seventeen thousand five hundred fifty पे चला जाता है तब आपको लॉस होगा, और इससे ऊपर मार्केट कहीं भी जाता है तो आपको लॉस होगा, आपका मैक्सिमम लॉस है थर्टी टू हंड्रेड रुपीज का है। और सिमिलरली मार्केट अगर सेवनटीन थाउजेंड फिफ्टी के नीचे जाता है नीचे की तरफ, तो यहाँ पे भी आपको लॉस होगा और मैक्सिमम लॉस यहाँ पे भी आपका थर्टी टू हंड्रेड रुपीज का है। तो यहाँ पे मान लीजिए मार्केट ऊपर की तरफ जाना शुरू कर देता है और आपकी ब्रेक इवन को तोड़ के मार्केट ऊपर जाता है, तो आप किस तरह का एडजस्टमेंट कर सकते हो वो मैं आपको बताता हूं। तो देखिए सबसे पहला एडजस्टमेंट ये है कि जैसे ही मार्केट आपके ब्रेक इवन को तोड़े, ऊपर की तरफ आपका ब्रेक इवन तोड़ के मार्केट इस लॉस मेकिंग जोन में जाना शुरू करे, तो आपको क्या करना है, जो आपका नीचे की तरफ ब्रेक इवन है that is seventeen thousand fifty, यहां पे आपको एक पुट ऑप्शन को सेल कर देना है। देखिए मैं आपको करके दिखाता हूं। मार्केट अगर इस ब्रेक इवन को तोड़ के ऊपर जाता है तो मेरा नीचे की तरफ ब्रेक इवन कहां पे है, सेवनटीन थाउजेंड सिक्सटी फाइव। तो मैं क्या करूंगा, ऑप्शन चेन में चलूंगा और सेवनटीन थाउजेंड फिफ्टी का जो लेवल है उसका एक पुट ऑप्शन सेल कर दूंगा। तो ये सेल करने से क्या होगा, जो ऊपर की तरफ मेरा रिस्क है वो पूरा हट जाएगा। ये आप देखिए यहाँ पे अब अगर मार्केट ऊपर जाता है तो यहाँ पे ट्वेंटी सेवन हंड्रेड रुपीज का प्रॉफिट दिखा रहा है, लेकिन असल में आपको इतना प्रॉफिट नहीं होगा क्योंकि मार्केट तब मूव कर चुका होगा। तो जब मार्केट ऊपर की तरफ मूव करेगा तब हम ये एडजस्टमेंट करेंगे, और क्योंकि मार्केट ऊपर मूव करेगा तो ये जो पुट ऑप्शन है इसका प्रीमियम हंड्रेड एंड एटीन रुपीज नहीं होगा, ये हंड्रेड एंड एटीन से कम होगा। तो इसलिए जो प्रॉफिट आपको यहाँ पे दिख रहा है ये इतना नहीं होगा, लेकिन हाँ जो आपका लॉस है वो पूरा वहां से हट जाएगा। तो आपको पहला एडजस्टमेंट क्या करना है, जब मार्केट ऊपर के ब्रेक इवन को टच करे तो आपका जो लोअर ब्रेक इवन है उस स्ट्राइक प्राइस का आपको एक पुट ऑप्शन सेल कर देना है, और इससे मार्केट ने जहां पे आपको चैलेंज किया है उस तरफ का आपका जितना भी लॉस है वो पूरा हट जाएगा। तो सबसे पहला एडजस्टमेंट तो ये है। अब यहाँ पे मार्केट ने ऊपर की तरफ चैलेंज किया है तो आप ये कर सकते हो, लेकिन अगर मार्केट नीचे की तरफ चैलेंज करता है तो आप क्या करोगे वो भी मैं आपको दिखा देता हूँ। तो यहाँ पे तो देखिए मैंने पुट ऑप्शन सेल किया था, इसको मैं हटा देता हूँ। अब मान लीजिए यहाँ पे मार्केट ऊपर की तरफ आपको चैलेंज ना करके और नीचे की तरफ जाता है, मार्केट सेवनटीन थाउजेंड के लेवल को तोड़ के और नीचे जाना शुरू कर देता है, तो ऑन the upside आपका ब्रेक इवन कहाँ पे है, seventeen thousand five hundred thirty five पे। तो आपको क्या करना है, जैसे ही मार्केट नीचे की तरफ जाता है तो सेवनटीन थाउजेंड फाइव हंड्रेड जो आपका अपर ब्रेक इवन है उसका एक कॉल ऑप्शन आपको सेल कर देना है। मार्केट जहां पे आपको चैलेंज करता है उसके अपोजिट साइड में जाके और आपको ऑप्शन को सेल करना है। तो वो भी मैं आपको दिखा देता हूं। अगर मैं सेवनटीन थाउजेंड फाइव हंड्रेड के एक कॉल ऑप्शन को सेल करता हूं तो आप देखिए अब अगर मार्केट नीचे जाता है तो जहां पे आपको थर्टी टू हंड्रेड रुपीज़ का लॉस हो रहा था वहां पे अब आपको ट्वेंटी वन हंड्रेड रुपीज़ का प्रॉफिट हो रहा है। लेकिन अगेन आपको ध्यान रखना है कि आपका प्रॉफिट इतना नहीं होगा, क्योंकि जब मार्केट नीचे की तरफ जाएगा तब हम एडजस्टमेंट करेंगे, और क्योंकि मार्केट नीचे गिर रहा है तो ये जो कॉल ऑप्शन है इसका प्रीमियम आपको इतना नहीं मिलेगा, उस टाइम पे इसका प्रीमियम डिके हो चुका होगा, तो इस वजह से आपका प्रॉफिट है वो इतना नहीं होगा, लेकिन हाँ आपका जो लॉस है वो पूरा यहाँ से हट जाएगा। तो ये दो एडजस्टमेंट आपको करने हैं। अगर मार्केट ऊपर की तरफ जाता है तो आपका जो लोअर ब्रेक इवन है वहां का आप पुट ऑप्शन सेल कर दीजिए, और अगर मार्केट नीचे की तरफ जाता है तो आपका जो अपर ब्रेक इवन है वहां का एक कॉल ऑप्शन आप सेल कर दीजिए। तो ये तो हो गया पहला एडजस्टमेंट। अब मैं आपको बताता हूं दूसरा एडजस्टमेंट आप क्या कर सकते हो। तो इसको मैं हटा देता हूं। तो देखिए ये मेरी स्टैंडर्ड iron fly है। यहाँ पे मैं आपको एक एडजस्टमेंट बता चुका हूं कि अगर मार्केट आपको ऊपर या नीचे चैलेंज करता है तो आपका जो लॉस है इसको आप किस तरह से हटा सकते हो। अब बात करते हैं दूसरे एडजस्टमेंट की। तो दूसरे एडजस्टमेंट में आपको कोई भी पोजीशन सेल नहीं करनी है, यहाँ पे आपको एक पोजीशन को हटाना है। देखिए iron fly में हमने क्या किया है, यहाँ पे हमने एक स्ट्रेडल को सेल किया है, सेवनटीन थ्री हंड्रेड का एक कॉल ऑप्शन सेल किया है, सेवनटीन थ्री हंड्रेड का एक पुट ऑप्शन सेल किया है, और उसको हैज करने के लिए हमने ऊपर की तरफ एक कॉल ऑप्शन बाई किया है और नीचे की तरफ एक पुट ऑप्शन बाई किया है। तो मार्केट अगर हमारी iron fly को ऊपर या नीचे की तरफ चैलेंज करता है तो वहां पे जो हमने हैज बाई किया है वो हमारे काम आएगा, वो हमको प्रोटेक्ट करेगा। लेकिन दूसरी तरफ जो हमने हैज बाई किया है उसमें हमें लॉस होगा, क्योंकि मार्केट ने वहां पे हमें चैलेंज नहीं किया है। तो आपको करना क्या है, मार्केट जहां पे आपको चैलेंज कर रहा है उसके अपोजिट साइड में आप जाइए, मतलब आपकी जो अनचैलेंज साइड है वहां पे आप जाके और जो आपने हैज बाई किया है, जो प्रोटेक्शन आपने बाई किया है उसको आप हटा दीजिए। तो मान लीजिए मार्केट ऊपर की तरफ जाता है, आपके कॉल साइड को मार्केट चैलेंज करता है, तो आपको क्या करना है, पुट साइड में जाइए और जो आपने हैज बाई किया है उसको आप हटा दीजिए। तो देखिए मैं आपको दिखाता हूं, यहाँ पे देखिए आपने सेवनटीन थ्री हंड्रेड का पुट ऑप्शन सेल किया था और उसको हैज करने के लिए नीचे की तरफ आपने थ्री हंड्रेड पॉइंट नीचे जाके और सेवनटीन थाउजेंड का एक पुट ऑप्शन बाई किया था। तो इसको आप हटा दीजिए क्योंकि मार्केट आपको चैलेंज नहीं कर रहा है नीचे की तरफ, ये आपकी अनचैलेंज साइड है, तो इसको आप हटा दीजिए। तो जब मैं इस प्रोटेक्शन को हटा देता हूं तो आप देखिए ये इसका इफेक्ट आता है। अब अगर मार्केट ऊपर जाता है तो आपको किसी तरह का कोई लॉस नहीं होगा, यहाँ पे आपका प्रॉफिट दिख रहा है टू थाउजेंड रुपीज का, लेकिन अगेन इतना प्रॉफिट आपको नहीं होगा क्योंकि जब हम इस प्रोटेक्शन को हटाएंगे तो उसका प्रीमियम है वो डिके हो चुका होगा, तो यहाँ पे आपको प्रॉफिट इस तरह का नहीं होगा, लेकिन हाँ आपका लॉस है वो पूरी तरह से हट जाएगा। तो दूसरा एडजस्टमेंट ये है, अगर मार्केट ऊपर की तरफ चैलेंज करता है तो आप पुट प्रोटेक्शन को हटा दीजिए और अगर मार्केट नीचे की तरफ चैलेंज करता है तो आप कॉल प्रोटेक्शन को हटा दीजिए। देखिए वो भी मैं आपको करके दिखा देता हूं। तो वापस मैं इस प्रोटेक्शन को लगा देता हूं। सेवनटीन थाउजेंड का जो पुट ऑप्शन मैंने बाई किया था इसको मैं वापस ऐड कर देता हूं। तो ये मेरी स्टैंडर्ड iron fly है। मान लीजिए मार्केट ऊपर की तरफ चैलेंज ना करके और नीचे की तरफ चैलेंज करता है तो आप क्या कर सकते हो। तो देखिए इसमें बिल्कुल अपोजिट कर देना है आपको। यहाँ पे मैंने पुट प्रोटेक्शन को हटाया था क्योंकि मार्केट ऊपर जा रहा था, लेकिन क्योंकि मार्केट अब नीचे जा रहा है तो अब मैं यहाँ पे कॉल प्रोटेक्शन को हटा दूंगा। तो कॉल साइड में आप देखिए सेवनटीन सिक्स हंड्रेड का कॉल ऑप्शन जो मैंने बाई किया है इसको अगर मैं हटा देता हूं तो आप देखिए नीचे की तरफ अब आपकी जो iron fly है ये बिल्कुल लॉस फ्री बन गई है। यहाँ पे सेवन हंड्रेड रुपीज का आपको प्रॉफिट दिखाई दे रहा है, लेकिन असल में आपको ये प्रॉफिट नहीं होगा, यहाँ पे आपको छोटा सा लॉस होगा। इनिशियली आपका लॉस था वो थर्टी टू हंड्रेड रुपीज का था, लेकिन अब यहाँ पे आपका लॉस है वो काफी कम हो जाएगा, अराउंड five hundred to one thousand rupees तक का आपको लॉस होगा, क्योंकि यहाँ पे जो प्रीमियम था वो बहुत ज्यादा नहीं था। तो देखिए इस तरह से आप अपने लॉस को हटा सकते हो iron fly को जिस तरफ चैलेंज किया है मार्केट ने उस तरफ। कैसे? अपोजिट साइड में आप जाइए और जो आपने हैज बाई कर रखा है उसको आप स्क्वायर ऑफ कर दीजिए, उसमें से आप निकल जाइए। और इससे क्या इफेक्ट आएगा, जिस तरफ मार्केट ने आपके iron fly को चैलेंज किया है वहां पे आपका लॉस है वो कम हो जाएगा या वहां पे आपको छोटा मोटा प्रॉफिट होगा। तो चलिए ये है वो दो एडजस्टमेंट जो आप iron fly में कर सकते हो। मैं ऑलरेडी iron fly पे काफी एडजस्टमेंट वीडियो बना चुका हूं, ये भी मैंने उसमें इंक्लूड किए थे, लेकिन ये दो मैंने सेपरेटली इन पे एक वीडियो बना के और आपको बताया है, क्योंकि इनका जो नेचर है वो काफी सिंपल है, इजी टू अंडरस्टैंड है। तो अगर आपको एडजस्टमेंट की बहुत ज्यादा जानकारी नहीं है तो आप शुरू कर सकते हो इन एडजस्टमेंट से। देखिए ऐसा नहीं है कि सिर्फ यही दो एडजस्टमेंट है जो आप iron fly में कर सकते हो, iron fly में और भी कई तरह के एडजस्टमेंट्स हैं जो आप कर सकते हो और एडवांस लेवल पे आप जा सकते हो। लेकिन शुरू करने के लिए मैं आपको ये दोनों एडजस्टमेंट बताऊंगा कि अगर आपको बहुत ज्यादा नॉलेज नहीं है एडजस्टमेंट्स की और आप एक बिगिनर हो options trading में, तो शुरू करने के लिए इजी टू अंडरस्टैंड एडजस्टमेंट्स हैं, इनको आप इजीली इंप्लीमेंट कर सकते हो। हालांकि इनके भी अपने कुछ कॉन्स हैं। देखिए आपने यहाँ पे ऑब्जर्व किया या नहीं मुझे नहीं पता, लेकिन आपको ऑब्जर्व करना चाहिए। यहाँ पे एडजस्टमेंट करने की कॉस्ट क्या है कि दूसरी तरफ हमारा रिस्क है वो अनडिफाइंड हो रहा है। तो ये चीज आपको हमेशा ध्यान में रखनी है कि एक तरफ तो मैं रिस्क को हटा रहा हूं, लेकिन दूसरी तरफ मेरा रिस्क है वो अनडिफाइंड हो रहा है। तो यहाँ पे अगर रिवर्सल होता है तो वो आपके लिए डेंजरस हो सकता है। तो इसीलिए आपको एडजस्टमेंट करते टाइम बहुत ज्यादा एग्रेसिव नहीं होना चाहिए। और ये बात सिर्फ यहीं के लिए नहीं है, ये option trading में आपको हमेशा ध्यान में रखना है कि एडजस्टमेंट आपका लास्ट रिजोर्ट होना चाहिए। एडजस्टमेंट करने के लिए आपको रश कभी भी नहीं करना चाहिए। एडजस्टमेंट अगर आप कर देते हो उसके बाद मार्केट वापस रिवर्स होता है तो वो एडजस्टमेंट आपके लिए उल्टा भी वर्क कर सकता है। इसलिए एडजस्टमेंट करने में कभी भी आपको एग्रेसिव नहीं होना चाहिए। आप मार्केट को सेटल होने दीजिए, उसके बाद आप एडजस्टमेंट कीजिए। तो चलिए अब इस वीडियो को यहीं पे खत्म करते हैं। Thank you so much for watching the video. I hope ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा तो मेक श्योर आप वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। This is Satpal signing off.